स्वाट गते आप सब का कौकी कीचिन में मैं आज आई आप के लिए लेकर हैँ उट्र अलू-मेती के टेष्टी पराथे बहुत ही टेष्टी पराथे बनते हैं डोस्तों तो आपने आलू पराथे तो बहुत खाये होंगे इस तरह से आप जरूर ट्राइ कीजिए एक पर आलू मेथी के पराथे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यामी एंट टेस्टी आलू मेथी पराथा यह मैंने कड़ाई को गरम कर लिया है इसमें हम चुर्थ 3 टीजपून ओयल डालेंगे Il जैसे गरम हो जाएगा इसमें हम डालेंगे अतर apply झाली कलेंगे इसे पडलिया है अलका साधी कर लेंगे इसे कर देंगे इसमें 250 ग्राम मेति इसको मैं इस तरह से साफ करके दो लिया था जब तक मेति हमारी कुक हो रही है तब तक हम आलू को स्मैश करना है इसका लिप लगा कर हम इसे पपाएंगे तीन से चार मिनेट तक आणी कुक हो रही है तब तक हम आलू को स्मैश कर लिया है यहां मैने बॉल की होए आलू लिया है यह मैने 700 ग्राम सालो लिया है चलिए आलू को स्मैश कर लिया है आलो को मैंने smash कर लिया है यहां मैंने 1 टेबल स्पून रैड चिली पाउडर दिया है एक टेबल स्पून धन्या जीरा पाउडर आफ टीजपून जीरा पाउडर एक टीजपून है गरम मसाला एक चुथाई चमश है हल्दी और हाप टीजपून मैंने लिया है आम चुर पड़ों सारी चीज़े इसमें डाल देते हैं और अच्छे ते करेंगे मिक्स सारे मसाले अलका सा पूख्वाने देंगे इसे इसता में हम ढालेगे धनिय एक कुथाई कफ और साथ में डालेगे थोड़ी से पुदीने के पक्से उसे भी बड़िया से पूख कर लेंगे ज़िए में तरवक एक से दो मिनित तक हम इस तरह से सौटे करेंगे वड़िया फ्लेवर आएगा कुदीना से इस पराठे में अब भी जरूर प्राइए इस तरह से इस थंडी के मौसम में मेथी और आलू के पराठे देखिए तरिफ दो मिनिट हो चुके हैं अब इसमें हम डालेंगे स्मैश किये हुए आलू सारी चीजहों को बढ़िया से करेंगे मिक्स और साथ में हम आड़ कर देंगे स्वादिन साथ नमब मिश्रन अच्छे से मिक्स हो चुका है अच्छे से कुछ खुभी हो चुका है अब हम फ्लेम को आफ करेंगे मिश्रन को निकालेंगे किसी बावल या प्लेट में किसा कि यह जबी से थंडा हो जाए अच्छे स्टफिंग को मैंने इस तरह से निकाल लिया आए चलिए स्टफिंग थंडा हो ने देते हैं तब तक हम आटा गुत लेते हैं यह मैंने दो कप आटा ले लिया आए गयों का इसमें हम डालेंगे स्वादनसार नमक काट में हम डाल देंगे दो टेबल स्पून जितना ओयर पहले सारी चीज आचे से मिक्स कर देंगे सौ backed लगाएंगे दिए लीए छोड़ा पानी डालते हैं एक हैसे लिसमें थोड़ा तेल डालें पर फिर से मसल लेते हैं कि अले काहरा ज़ा के लिसमें आटल वहत देता दो कर सार्वास ह्किला करया करते हैं यह और दो देंगे इस तरह से साफ्ट आटा होना चाहिए दिख पार है आप वीडियो में इस आटे को हम रेस्ट करने देते हैं करीब 10 मिनिट के लिए कि देखिए यहां पर स्टपिंग हमारा ठंडा हो चुका है अच्छे से और आटा भी सेट हो चुका है अब हम बना लेते हैं पराठे कि मैंने यहां एक लोई ले लिए बड़ी से इस पर हम आटा चिर्केंगे अ यहां मैंने घेओं का यह आटा लिया है यह गयों का अटा डुस्ट करने के बाद हम इससे बेलेंगे इस तरह से में एक रोटी बेल कर रेडी कर लीए इसमें हम स्टपिंग अब लगा देंगे पूरा सा ओपर से हम इस तरह से एक्स्ट्रा आटा निकाल कर यसे प्रैस कर लेंगे इस तरह थोड़ा सा सुखा आटा डालते हुए हम पराठे को बेलेंगे बिल्कुल हलके हातों पराठा बेलना है देखिए यहां पराठा हमारा रड़ी हो चुका है मीडियम तीकनेस रखी है मैंने अब हम इसे सेख लेते हैं यहां मैंने नॉन स्टिक पैन ले लिया है आप चाहे तो तवे भी सेख सकते हैं थोड़ असा ओइल स्प्रिंकल करेंगे यहां फिर आप गरीस कर सकते हैं हलका गरम गो चुका है बस अब हम पराठे को तवे पर डाल देंगे दीमी आज पर दोनों तरफ से गोल्डेन होने तक पहले सीख लिए हम देखिए अच्छा सा गोल्डेन कलर आ चुका है दोनों तरफ इस तरह से मैंने सीख लिया है अब इस पराटे को पलटा लेते थोड़ा सा तेल डाल दिया और स्प्रेड कर लेते चारूर देखिए कितना गोल्डेन हो चुका है दूसरी तरफ बस इस तरह से सीखते हुए हमें कुप करना है बढ़िया सा गोल्डेन कलर आना चाहिए है हमारा पराटा फूल चुका है चलिए इसे दूसरी और पलटा लेते हैं कि देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है चलिए अब इससे ले लेते हैं सर्विंग फ्लैट में कि देखिए हमारे टेस्टी आलू मेथी के पराठे रेडी है मैंने यहां केचप के साथ सर्व कर लिया है चलिए आपको एक पराठा में कट करके बता देती हूं इसे कट कर लेते हैं हमारा टेस्टी आलू मेथी का पराठा देखिए कितना बढ़िया स्टफिंग लग रहा है बहुती टेस्टी बनता है यह अलू मेथी का पराठा मैंने सर्व कर लिया है हमारा टेस्टी टेस्टी मेथी आलू का पराठा आलू मेथी का पराठा बहुती टेस्टी बनाएं दो तब तक के लिए टेक केर बाबाई